हमने पढ़ा था दो टाइप के सल होते हैं प्लांट सेल और अनिमल सेल तो कुछ-कुछ डिफरेंस आप मेरे को बताओ कि आपको क्या क्या डिफरेंस में जरा आते हैं कि यहीं से शुड़ात होते हैं इतने ज्यादा वराइटे क्या था प्लांट एक जगह रहते हैं एनिमल्स मूवमेंट करते हैं प्लांट को एनरजी कम चाहिए एनिमल्स को एनरजी ज्यादा कि यौल्स सब्सक्राइर बैसे एनिमल्स कावि का मोखे हैं और अनिमल्स चिशूक्स काफी सारे जादा होता है कि अद आज हम स्टार्ट करेंगे एनिमल्स में चाट तो बेसिक समझे और लोग वोटा था कि उसको पर मसल्स होती है उसको पर सकिन यह तीन चीज तो है यह अपका आंट से भी देखो ऊपर एपीडर्मी सोथा था विशा अंदर जैला में फिलोम है और अंदर को स्ट्रक्चर देना होग कोई भी आपका और इसी से बना उता है एक श्ट्रक्चर तो अगर हम अनिमल्स की बात करते हैं एक श्ट्रक्चर को उन देता है बोन को इक टिश्यू होगा थिक है तिर मसल्स होंगी कि उस बोन के पर अपनी कुछ मसल्स होती है जो हमको फ्लेक्सिमल्टी देती है एक वो इसका एक्स्पोजर ना हो इसको पर एक स्कीन होने भी बहुत जिली है तो आप इन तीन चार चीज़ चाहिए से सब्सक्राइब का मसल एक टाइब का टिशू होगा और जो हर एक मसल को आपसमें तो कनेक्टिंट करता है तो करनेक्टिंट इसको डिटेलर बनाएब इसलिए लिए करता है जिनको नेमली कहा जाता है इसको कहते हैं टिश्यू सेकिंड टैप के होते हैं connective tissue और four type क्या होते हैं nervous tissue होता है यह आपका सबसे उपर का पार्ट इसको skin बोलते हैं हमने प्रांच से बढ़ाता है epidermis होता था अपर हम epidermis बोलते थे animal के किसमें इसको क्या बोलते है प्र हमारे अंदर मसल्स होती है जो भी आपको मास दिखाई देता है वह मस्कलर टिशू के अंडर में आता है फिर हमारे बोडि में बलड है लिंप है यह ट्रेवल करता है एक जगे दूसरी जगे चीज़ को लेके जाता है एक connecting हमारे पूरे बोड़ी को सिंगनल जोते हैं हमारा बोड़ी में कुछ एक्शन के सब्सक्राइब होता है जो हमको दर्द होता है हमारे दिमाग किती फास्ट मेसेज भेजता है तो यहां पर सब्सक्राइब तो अगर अब अपना स्ट्रक्चर हम ध्यान से देखेंगे तो चार टाइब के टिशू हम देखें एक टिशू मस्कूलर टिशू कनेक्टिन टिशू और नर्वर्स टिशू अब इनके अंदर भी अलग लग वराइटी जिसे एक तीशू में पांच एचे टाइब की वराइटी है तो चार टिशू करेंगे इपिति लेटी टिशू स्किन पाइट कैसा रहता है हमारी स्किन पे कौन-कौन से टिशू रहते हैं और हमारे जो मस्ल्स रहते हैं उसमें कितने काट के मसल्स अब को यहां तक आगे चल सकता है इसका में काम क्या होता है यह प्रोटेक्टिव टिशू होता है हमारी बडी को जो प्लांट को आप जो प्रोटेक्ट करते दे अंदर टिशू होते हैं उसके से ल्टी पेक्टे रहते हैं बहुत थोड़ा पूरा ऐसा शीट आप देखो अपने हाथ के आप देखोगे सकीं कंटेनवेस है। और इनके पीछे में बहुत थोना स्पेस या बिलकुल स्पेस नहीं होता है। या अपस में एकदम कनेक्टड होता है। इंगाकाम क्या होता है? दे कवर मोस्ट अगवन्स अब देखो कके वल रहे हमारी अपर याप जो आपने स्कीन देखते हैं के वर वह वहां नहीं हमारे बॉड़ी में जितने भी और गन दोते हैं जोसे माउथ है तंग है लीवध में है जहां आम जितने भी टिशु देखते हैं जितने भी ओर्गन लेखते हैं उसके उपर जो सब से उपर कवरिंग उसको बहुत है अफिटीलियल टिशु मैं कर रहे हैं आप इपनी आप जीब को अपने मौत में लगा उसमें देखो खलका आपको soft रहता है, जो skin का part रहता है, आपका जू भी अंदर organ बना है, हमारे body का हर पार्ट के सब्सक्राइब है, तो the cover the full body, यह कई सारे काम करती है, जिसे अपने heart को अपना stomach रहता है, boundary बना है, अपना stomach अलग है, हमारा liver अलग है, हमारी अंदर की skin, हमारी blood vessels होती है, हमारे lungs होती है, आप जिस भी organ का नाम लोगे, वहाँ पर जो सबसे outer covering होगी, वो किसकी बनी होती है, वो tissue की बनी होती है, और ऐसे पास 6 टाइब के tissue होते हैं, mouth में tissue अलग रहेगा, heart के लिए अलग रहेगा, liver का अलग रहेगा, तिदी का अलग रहेगा, तो जो skin कहां पर के देखो, अभी आप देखो, हमारे ऊपर की जो skin है, जो हमारे हाथ की जो skin है, वो देखो, थोड़ी कैसी होंगे, और कुछ epithalty tissue आपके मजबूत होंगे, hard होंगे, ठीक है, तो इसको बागे हम पढ़ेंगे, अब इसके functions देखोंगे, क्या क्या functions है, the cell of body surface, ठीक है, from the outer layer of skin, जो मैंने आपको बता दी है, these cells protect the underlying from brain, injury, chemical effect, ठीक है, हमारी body में कोई chemical, अगर हम कोई chemical disease आता है, तो आ अंदर के tissues को effect नहीं करता, ठीक है, हमारी body dry रहती है, हमें injury से बचाता है, ठीक है, हमको जो भार की skin होती है, viral infections से बचाता है, ठीक है, अंदर की जो inside the body, रहीं तक हमने outside का body किया, sir, this tissue can found in both animals and plants, उशार हम भी हमने पढ़ा ना, अभी हम एंबल टिशु पढ़ रहे हैं, उस तो हमारे mouth के नदर देखो, जो lining होती है, जवाज में food pipe होती है, इसको food pipe भी कहते हैं, ठीक है, और सारे organs को protect करने का काम भी कौन करता है, epithelial tissue करता है, और क्या काम करता है, water absorption का का काम करता है, nutrients का का काम करता है, ठीक है, और क्या का काम करता है, elimination of waste product, यह भी earth clean tissue के ठीक है, आप कोई भी ओर्ग लेवार को जो आउंटर कवरिंग वह सब क्या रहता है एक तिस्ट है जो हमारे अंदर हार्मोन होते हैं वह भी अश्कुरेंट होता है यह हर जेगे पाया है अब कोई भी चीज अनाम लेलो यह आपको हर जेगे मिलेगा है हमको जो श्वाइट आता है हमा शैसे, जल्दी बोलो विखकरों निजब करई मैंभात कर रहूं ताया गोश है की एट गल्दी रिप्लाए करों तो क्लोटिंग में ब्लड निकलता है सबसे पहले आपके उसके बूपर बाद में सला चला अब अब एपितिल टिशू की डिटेल में जाएंगे यह काफी लंबा टॉपिक है तो हमको आज और कल में इसको पुरा बढ़ने तो इसमें छे टाइप की टिशू आपको मुलेंगे स्क्वाइमेश यह आपको नाम याद रखनें स्क्वाइ कैसे होते हैं क्यों जैसे हैं क्या बच्वे मत कॉलम्नर और और स्कूल के लिए टेर्श सेल्स टॉपिक है तो इनको याद रखने का तरीका और यह नाम याद ने हैं कैसे आपको तो जो शेल होंगे उनकी शेप कैसी होगी स्क्वाइर जैसी हो चीक है क्योंके अगार इसकी का मतलब होता है यह सीली मतलब है तो जिसके उपर अलग से हेर लगे हो उसको तो नाम आपको थोड़े याद करने चाहिए यहां पर 5 नाम दियां 6 पड़ेगे स्क्वेमिश, क्यूबोडियल, कॉलॉम्नर, ग्रैंडुर और सिलिएटर टाइप के टीशुज तो यहां तक अगे जलें अब हम एक-एक टीशु बजाएंगे, उसका स्ट्रक्शन देखेंगे, वो कहाँ पर पाया जाता है, वो देखेंगे, उसके फॉंक्शन पर तीन चीज़ इंपोर्टेंट, तो डाइगराम, ठीक है, फिर वो कहाँ पाया जाएगा, उसका अकरेंस क्या है, फिर उसका फॉंक् साइड का भी हो सकता है, फाइव इसका से लती है, है, वर यह सका होता है, यह RAM एक स्कीन का ऊपर पार्ट फेल को कहते हैं, यह समझेगे, आटकर पतले-पतले से टिश्यू, बतले-पतले से इस महीं हो घ। र। इसमें क्या है, निउकलिए होता है, जिसमें क्या हैITY? अगर सब्सक्ताइब और तो घर्टानि को फिर में सब्सक्राइब। प्लांट के लिए प्लांट किश्यों होता है इसे बारीग पतला सा इग दम मोटा नहीं होता है इसमें ज्यादा गैप नहीं होता है तो यह बी एक दम कट तु कट सारे सेल सेपस में कनेक कर रहे है एक दम कॉंपेक्ट तिशु पर इसके नहीं होता है अभी कहां का पर पाएजाता है इट फॉर्म इन डेलीकेट गदम नाजुक जहां भी नाजुक काम होगा पर माउथ के अंदर माउथ के अंदर ऑस्वगस मदला हमारी फूड पाइप माउथ है हमारी अंदर की नौज यहां से हम ओटू और सी ओटू का एक्स्चेंज करते हैं हमारी ब्लड वैसल होती है हमारी टंग की कवरिंग होती है इन सब जगह पे यह तिशु पाया जाता है मैंने का ना हम यह चैट टाइप की टिशु पढ़ेंगे सब का लोकेशन आपको डाइग्राम पता होना चाहिए और आपको अकरेंस पता होना चाहिए तीन चीज आपको बहुत सारे मैं आपको 25-30 टिशु पढ़ना है अभी आपको नाम भी भूल गयोगा पीस्ते बाले तो आपको क्या क्या रखना है उसका डाइग्राम कैसा रहता है वह कहां पर पाया जाता है अकरेंस का और इसको फंक्शन के अगर आपके हिटा पढ़ लिया आपका मैक्सिम काम है ठीक है तो कहां पर मिलेगा माउथ फूड पाइप नोज एलोविली ब्लड वैसल्स तंग यहर जिगह मिलेगा इसका फंक्शन के है फंक्शन लंबग सबका सेंद रहत दुर्यां पाइब के इंजिरी मोचित उसको बस्काम का सीच ने लिए उसमे डृईनेस नहीं तो अबुसमें ट्राइनस पर में और यह नहीं हैं और एक सब्सक्तरिकान बिचया है विलेगए बिच्छा कोई नोगोई होगा और इस चप्टर में बहुत कुछ ऐसे शब्द आपको मिलेंगे जो आपने पहले में सुनेंगे तुमको एक्जाम में एक्लिस वह लिखो आपको पता है इसलिए मैंने उसको अपकी बुक में तो नाम दिन लिए इसलिए मैं वह आपको याद क सब्सक्राइब करना है इसको उस बोड़ी पार्ट को इससे जम से केमिकल से ड्राइंग से सर मैंने गूगल में सब्सक्राइब क्लियर यह सब को सुन जा गया इसको आगे चल सकते हैं आपको क्या एक रखना है कहां पर अकरेंस होगा और क्या रखना है फंक्शन आपको पर पांश नमर में लिखना है आप एक नमबर में लिखोगे एक नमबर आप डियाग्राम बना दो फटापक अकरेंस लिख दो आपको माउथ इन लिख दो आपको आपको इसको बोलते हैं अपरंवा एक साथ उसका अपक्रेंस उसका नेचर में दाइग्राम को एक्स्टेंट आपको प्रकेंट वह में जो जैल है वो फ्लैट है थीन है ठीक है रिगुलर है स्क्वैर है सर्कील है नुकलिवस है क्या शय्टोप्लाजम है क्या प्लास्मान मेंब्रेन है क्या यह हम बताते है नेचर में लोग मिलेगा फूड पाइपर घंड बिलेगा बलओ वैसल में बता दिया थर्ड फंक्शन क्या काम करता है एंट्रियो जार्म्स केमिकल ड्राइंग से बचाता है चले हैं नेक्स्ट आपका है कर्टीनीज्ड स्क्वर स्क्वर स्ट्वाइश स्क्वर्मस एपिती जिर्थ नाइन बड़ी अजीब अजीब है इन्दू कैसे यादपर आपको इन लोक्त डिक से असको नाम यह कैसे अब जहां भी आपके बोडी पे हेर होते हैं, आपके स्कीन पे जैसे हैर होते हैं我们 खेता है नो मौlig जो रहता है डाड़ी आती है तो जहां भी समझो आपके बाल रएक है यह तिशू आपके डागव हई गार है ऐक कर दिक दो पर हमारी कि सबसे ओटर सिंगा पाक इसमें ऐसे चार लेऊ decreased एक ऍहीं तब की सेंसे एक इस सेंसोटी इसमें जीthen तो लगवाद सेम रहता है इसमें चाहर टाइप की सेल्स होग इसको कहते हैं इसका इसका रहे हैं कॉंप्लेक्स है तब आपको एक दम इजी वे में सब्सक्राइब ने को नेचर पता करना नहीं इस फाउंद इन नस्किन और कहां पर इट कवर दा वह उसके अंदर वाला डेलीकेट है तो आपर कॉनसा मिलेगा इसकेशंब टिशु कि उपर का देखकें वापर क्या मिलेगा जहां भी आपके बाल रहते हैं आप देखों हमारी पूरी बोडी पर लगए बाल रहता तो यहां पर पाये जाएगा आपका टिश्वे कि इसल से ओंप इसल एकषक ड्र शर्वायता है इसलिए की जाटल जो से लिएर जैनल ऐने वन जी लीरर टू्ट जी लेयर फोर चार्ट टैप ही जासे अमने पटा था था लेटो सिव ट्यूब फिर अपना पिर अपना पिर अपना प्रिप्र टीसु पूंसा क्रटनाई जवागा है तो इस सिल फोर्में डिफ्रेंट लेयर्स ऑफ एफिप्रिटीलियम आर नौर सिमलर तो डीपर लेयर ऑफ टीश्यू आपको रफनेस दिखाई दोता है इसको बोलते है स्ट्रेटम कॉर्नम या आपको बैने बुग बेजागा आप उसमें देख सेंगे आपको बस या रखना स्ट्रेटम इसके अंदर रहेंगे इसको कहेंगे स्ट्रेटम लुकीडम लुकीडम इसको क्या बोलेंगे कोमम अलगा अजीब से नाम है आपसे डाइगराम लियाद रखो वह इंपोर्ट है ठीक है और यह कैसे होते हैं यह सर्कूलर टाइप यह उपर सबसे पहले फ्लैट एकदम लाइन जैसे फिर कैसे होगे रॉंबस बन गए फिर कैसे होगे इस खड़े खड़े लंबे लंबे स्लेंटर जैसे इसमें ब्लेक वाला नियुक्लिस है आपसे डाइगराम मना दिया तो भी बहुत अच्छा तब भी आपको नंबर देंगे ठीक है अब इसमें अच्छा प्रोटीन नाम का जो प्रोटीन होता है यह बहुत इंप्रोटेंट होता है इसी से हमारे एहर ग्रोफ ही ठीक है होनी स्केन-like remains of the dead spermous cells उपर गिए आपको आपको यह होता है कि आपको यह होता है यह इस इस पोटिंग वेश्यों और यह कैसी होती है आपका यह एपिटिलिम तिश्यू वाटरूफ आप देगो नहाते हो नहाने बाद देगो पानी इजड़ी आते आपको वाटर से प्रूफ है और कैसी है हाई यह रजिस्टेंस टुना मेकेनिकल इंजरी हमें जो इंजरी होता है एक दा हरे आपको आपको यह आद करना है चार ताइप इसमें प्रूफ होती है चार लेयर्स होती है नाम याद करसको बहुत अच्छी बात है ठीक है यह पर पाई जाती है एक्स्टरनल ड्राइस सर्फेस ऑब दा स्किन काम क्या क्या करती है यह मेली कहां पर यह हेर ग्रोथ के लिए यह वाटर प्रूफिंग रहती है और हमको किसी मेक् सब्रूफिंग कर से मतों अुए सी यह शर सब्सक्राइब सब्सक्राइब आपको पसीन आता है, स्वेटिंग भी होता है, आपके हेर भी ग्रो करते हैं, तो ही सारे काम होता है, आपको इसके में बहुत सारे काम करती है, ठीक है? अगर NCIT में नहीं है, तो छोड़ देना, इसको अगर NCIT में नहीं है, तो स्किप्ट कर देना कोई दिखकती, ठीक है? पर मुझी दिखाई से आपको पढ़ा है, ठीक है? ठीक है? ठीक है? ठीक है? जिसको केते हैं लोग, कीबोडियल, एपितिलियम, टीशू, ठीक है? यह कैसे हैं? मोटे-मोटे हैं, ऊपर से भी कैसे दिखाई देंगे, स्क्वाइर दिखाई देंगे, और सामने से भी कैसे दिखाई देंगे, सामने से स्क्वाइर देंगे, ऊपर से दिखाई देंगे, विचा स्क्वेरिंट सेक्षेल बट आरदा फ्री सर्फेज एक्जागान धिखते हैं उपर से पेंटागन भी दिखाई देंगे और सामरे इसके तूब जैसा दिखाई जाते हैं वीजा में फैंडाउंग दा क्यूडिमी चीक है हमारे अंदर कीडिमी में ऐसे टूब्स टैप अमारे का मकिया हुँ है एक स्टीव ही में-ट घूाल चान? चूब तक क्यों गोता है इसका एक्सक्रीशन और स्क्रेशन की रहाज है? ठीक है? हमारी कीडी का म करती है एक्सक्रीशन का वो यूरिया फॉर्म करती है यूरीन प्रोड्यूस करती है और वो किड्नी क्या करती है उसको एक्सक्रीट करती बोडी से तो ये टिशू किसमें हल्प करता है एक्सक्रीशन में हल्प करता है और क्या काम करता है सिक्रीशन में हल्प करता है हमें यह स्वेट आता है हमारी बोड़ी से कुछ हर्मोन्स होता है ँई सिशी हुरे इक कुन सा काम करता है जैसे एंजाइम का मतले इस तेले अबंग वो किसी दूसी लोकेशन पर जाते हैं ठीक है तो वहापर उसको एब्जॉर्ब किया आता है जुसरा आपके किड्नी में क्या होता है जब किड्नी का इसको बारनी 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 के अंदर इसको री अब्सॉर्ब कर लेता है और हम खाना जब खाते हैं जब खाना पज जाता है एक दम वो कॉम्प्लेक्स फूट से सिंपल फूड में आता है ग्लूपोज फैट प्रोटीन वाटर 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 सॉल्वेंट बन जाता है तो उसको हमारी इंटेशन को एब्सॉर्ब करने का कम भी होता है तो यह सब जो यह टिशू होता है यह वहाँ पर पाए जाते हैं सब इड्न अधिमें ग्लैंड में और थैरोड जैसी लोकेशन अंडर्शुद आपको डाइगराम याद रखना है डागराम एकदम इजी है यूट टैट को बनाने है नेचर क्यासा होता है यूट टैट के स्ट्रक्चर होते हैं उपर से स्ट्वेर भी दिखते हैं उपर से एक्जगनल ओर, कसी आपकरिएश यहां जो होता है जो हमारे फूड में जो फूड डाइजेस्ट होता है उसको कुछ एंजाइम ही होता है तो पैंक्रिएफ वो pasti होता है। वह भी नहीं होता हुँ हिए, इस दूड कोनी पेचाने है और बोडी इसके प्रोटीन और फेट कोनी पेचान वो क्या करता है, उसको simple simple component में तोड़ता जाएगा, कहाँ पर हमारे चमग में टूपता है, हमारे small intestine में टूपता है, तो ब्रेक होता है, उस ब्रेक करने के लिए enzymes release किये जाएगा, वो enzyme इसको ब्रेक करने का कम है, अधर सूर सबको, यह आपका हो गया, third type का, cubodial type का epithelium tissue, fourth आपका है columnar, fourth आपका है columnar type के epithelium tissue, यह कैसे होता है, खड़े-खड़े cylinder जैसे होता है, ऐसा है, इसमें tissue, इसमें होता है, एकदम base के होता है, इसमें साइटोप्लाजम होता है, इसमें सब living rate है, ओपर से आपको दिखाई देंगे, इसा सर्कील जैसा, ऊपर से देखो गए, आपको ऐसा अशा दिखाई देंगे, और सामने से देखो तो आपको ऐसा दिखाई देंगे, खड़े-चिरिया, पालेब उसने से देखो आपको ऐसा इसमें है, ये आपको देखो उपर से तो चोटे होते हैं, पर लंबाई में बड़े-बड़े होते हैं, तो एसंटे स्वाइब बनाते हैं, जादा आपन मंडब बनाते हैं, इसका नूगली सब्सक्राइब और इसका होता है यहां पर होगा यहां पर इसका नूगलेस है तुमारे स्टमक की जो अंदर की लाइनिय वहाई पर मिलता है में दो इंटेस्टेंट होती है एक स्मॉल होती है वहाँ पर मिलता है ठीक है कोलम में मिलता है ठीक है जो मुक्रस करता है और हमारे गल्ब लेडर में मिलता है ऐसी कई इसका में काम क्या होता है एक सब्सक्राइब करते हैं आपको पता हमारे इंटेस्टेंट में खाना एक रहां ठीक है तो कहीं सारे काम क्या अट रखने कैसा नेचर है तॉलर टॉलर लाइक स्टक्चर नूउकलियुक्लियूश एड़गा बेस ठीक है, अकरेंश कहाँ पर है, स्टमक, स्मॉल इंटेस्टाइन, कॉलन, गॉल ब्लेडर, यप तैल, दो, तीन नाम भी लिग दे तब भी बहुत, ऐसानी कि आपको सारे आप करने, दो, तीन आपको, इजी आद हो हैं, स्टमक हो गया, स्मॉल इंटेस्टाइन, और गॉल ब्ल उसको एक्स्टर्ट करें पानी को वहीं चोड़ते हैं वहारी इंटेस्टेंड में पूरा खाना बनता है यह बाद में पूरा यह सेमी सॉलिड प्लस वोतं जाता है रहा है आता ही यह नियुकोज में गुलूकोज में तो क्या करते इंटेस्ट्राइंह से यह हमारे बलड में एफ्सौर्व होता है तो इन पाइप में इन में हमारे डाइजेस्टेट फूड रहे हैं तो इस के बाहर के होता पुरा ब्लॉड वेसल से इस इंटेस्टेंट से हमारा खाना इसके अंदर पहुंचता है तो इसमें तो यह जो टिशू होता है हमारे कहां मिलेगा समक मिलेगा इंटेस्टेंट में मिलेगा और गोल्ग में मिलता है अंडर्स्टूड सबको तो प्रीज यहां तक प्रूज सकते आप लोग उसमें क्या बताना है अच्छा बताओ मुझे आपको उसमें क्या नहीं समझा मुझे बताई अच्छा आपको डाइग्राम नीचा नी समझा आपको फंक्शन नी समझा आपको अकरेंश नी समझा इसका इसका डाइग्राम आपको नी समझा और साइग्राम अब फिप्ट वाले पर चलते हैं ग्रेंडूलर एफिटिलियम टिशु चलो तो यह आपका डाइग्राम है यह आपका ग्लेंडूलर का डाइग्राम है यह देखो यह भी कहां पाया जाता है छो हमारी स्मॉलड ईंटलियम होती है इसी थैक चोटा सा बढ़ा करें तो यह एक तरह से słuंठ जैसे होता है एक तरह से होता है फिसमें इक चोटा सा चेंज क्या होता है इसमें कुछ नंब में परदिज्टा यह देखों जहर दिखें बेर होता है यह देखो यह हमारी पाइप है यह हमारा small intestine है इसमें चारो तरफ ऐसा रहता है उसमें कुछ बड़े भी होते हैं कुछ इसमें छोटे भी होते हैं इनको normally क्याते हैं goblet cells इनको क्या क्याते हैं इसका मेन काम क्या होता है यह secretion का काम करता है Secretion मतलब hormones enzymes को release करने का काम करता है यह था पर पाएं जाता है यह था होता है जो पूरा डाइज़स्ट होता है नोग्यदेश्ट करने वह हैं बहुत सारे यह रिलीस करने और हमारा जो फूर यहां पर होता है उसको पूरो प्रॉपर्ली डाइजेस्ट करने नहीं चुर्थ है यह आपके कॉलमर जैसी होते हैं बड इसमें डिफरेंस क्या होता है यह चोटे चोटे भी चोटे टाइप के सब्सक्राइब इसमें आपको इतना ही देखना इसमें याद आपको डिटेल लीगाने ठीक है इन का मोडिफाइड वर्जन होता है अब यही क्या होता है यह ऐसे बैंड हो गया यह यह लंबा जो था च्छोटा हो गया तो जब यह च्छोटा हो गया तो इसको क्या कौन है किसके काम है आपके काम आप्का कर रहा है आपना रभगा स्थाइस थीली केटर अब क्या होता है यह these are hair-like structures, these are hair-like structures, उनको पर क्या होता है, छोटे-छोटे hair लगे हो, चीक है, अभी यह जो होता आपका, यह आपका colonel epithelium tissue ही होता है, तो अगर इसके ओपर ऐसे बाल लग जाए, उसको बोलते हैं, बालों क्या बोलते हैं, तो अगर आपके colonel tissue के ओपर ऐसे बाल आ जाए, उस इसको भी nucleus होता है, ठीक है, इसको भी cytoplasm होता है, ठीक है, यह इसका base होता है, बेस, जिसको पर इस tissue tick out होता है, ठीक है, अब देखो, यह क्या क्या रहता है, occurrence, इस आर cytoklasm outgrowth होता है, आपको hair-like structure होता है, इसको cilia बोलते हैं, ठीक है, occurrence कहां पर है, आपको simple क्या बताना है, यह दोनों cells को, दोनों tissues को होता है, अगर आपका issues के उपर बाल आ जाते हैं, उसकों क्या कहते हैं, cilia type पर मतलब, cuboidal और columnar cells आगे जाके cilia type किसी हम बन जाते हैं, यह बच्छे, एकदम सही बात पकड़ी को, ठीक है, अब यह अकरेंस कहां पर है, इस आर फाउंड इन दा wind pipe, इस आर फाउंड इन दा lungs, these are found in the kidney, these are found in the philippine tubes in the females, चीक है, तो जहां पर भी आपका यह पाट हो, अब देखो, हमारे जो यह लंग्स होते हैं, लंग्स में, देखो, हमारी बोडी में दो पाइप हो, एक होती फूड पाइप, और एक होती विंड पाइप, है ना, विंड पाइप के दिरूम, O2, CO2 हो एक्सांज करते हैं, और फूड पाइप के दिरूम खाना ले, ठीक है, हमारी इसमे, हमारी चापइप में, हमारी चेस्ट में क्या उता है, मुकिस निंक निकल ज्याती है, इसमें में कहते हैं, मुकिस, ठीक है, तो मुकिस हमारी तो जो जो होते हैं उसका में क्या होता है किसम्डंदर हो जो सेमिल लिक्विड होता है वह बैक्टीवीया तेर सुनते है उसको पनी इसाथ चिपका पर समय के साथगी तो और शॉलिड अप देखऊ ऑप company टींते है अगर बहुत सारे दे Чтобы तो इसको क्या बोलते हैं यह पाई आते हैं इसका फंक्शन क्या होता है इसको बोड़ी में ऊपर लेके जाने का काम करते हैं यह समझो आपका आपको बड़ा करके दिखाता हूं यह समझो आपने जो सेल का यह भीजाता ना वीडियो वाला यह बताया था ना चलो गुड़ अगर आपके यह मुकुस Ambassador ओपर आपी यह सांस की सथ क्या करेगा नीचे से आपके तरह मुव करेंगा हमारी सांस की साथिए यह तो इसको क्या करेंगे और म्युक्स हमारा वाया शप्राइब और इनका इस नीची की तरफ गुए तो अमाले म्यूक्स और नीची की तरफ डरेगा ठीक है अंडरस्टूड है यहां पर आपका अगर किसी स्कूल में शुवर कि आहो तो पूसकता है जिसके स्कूल में स्टार्ट वा टॉपिक सब्सक्राइब अब श्रुप पड़ा दी यह चिसने कहा था स्थीशू पड़ा दीजे बोला तरह अब भी ट्षयो पड़ा दीजा ना किज गए सिवं के स्कूल में सब्सक्राइब मुझे पर अचाथ प्रस्ट पॉज़ आ थे दे आज और इधने लिवाद टेश्यू सो पत्र देखें तर प्रस्टीश युआ कि इसका प्रस्ट कर दें वर्चन अजाएगा है कि अंवा डिव हजाया कर लाम कनेक्टिट इस न्यवेश के बढ़ेंगे तो तिशुन इस टिशुन डिमांड बाले को इस दिखने रहा हुगा उपलगा नियुक्टा तुशार ने बढ़ा और तुम लोगे इस्पूल में स्टाट अशुब सब्सक्राइब कर दो बच्चों ने बोला फिर बहुत सारे बच्चे बोलना चालोगे टिशु अच्छा चलो ठीक चलो इस बाने पने चेप्टर तो और हो गारा जब जब तुमको स्कूल में पढ़ाएगा तुमको फिर जल्दी सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब और इसके अगला चप्टर करो कोई आगे अगला चप्टर करो कौं सा करना यह नहीं कि मैस्ट्री किया जब टारे एफिजिक्स है किलिए फिस्ट्री अली तो अधिवक्षिक्स थार्व जा तूम फिजिक्स बोला है शिए में ने फिजिक्स स्निहार कैनेश्ट्री रर्ष्णवीने फ्रीजिक्स अग तेक यृइ रतना पाख़ी दो दो बारब ऐ बात नहीं देट पाषिка है था फ्रीजिक्स इब रखो للणेशनपों नहीं वापिस वोटिंग नई तो है ना हम एक करके हमारा वोट बोल जोते आप गिन लोग इसमें लिगो तो फिजिक्स अभी दगो तुशार ने लिखा फिजिक्स शिवम फिजिक्स सनिया केमस्ट्री अगस्ते केमस्ट्री और अथर रचना पाखी फिजिक्स थ्री और टू बाकी बताथ केमस्ट्री ना उससे पड़ा थे फिजिक्स पड़ा थबंञाएं आप जो तो फीजिक्स करेंड केमस्ट्री और भी रिसेंट्ली वाह्यों से पहले क्या पढ़े़ थे लाइनिवीट पैल केमस्ट्री पढ़ा थे लेकॉण आप एक दिखकर सब्सक्राइब उसका निटा अब अग्ले वीग में पिलेंगे और फिसका फॉर्स लोएंड मोशन स्टाट को तो इस तो में जोटी विंड एपर क्या बिक्चा अपने मोशन सिखा डिया थाना उच्छा दिखा थना और मोशन सब्सक्राइब चाह फोर प्राइब लिया तो देखा हमने स्किन का पुरा पढ़ लिया उसको टिशू का नाम क्या होता है एफिद्लियम टिशू यह पांच अच्छे वराइटी होती है यह अलगला लोकेशन पे पाए जाता है अलगला इनका काम होता तो क्या एक तो डाग्राम याद रखने कई गया तो देखा है अब करते हैं अब मसल को पढ़ेंगे स्किन के नीचे वराइटी होती है इसमें तो 36 इसमें तीन ही है इसमें फूर्ट मसल्स और आपके काडियक मेंस इसको मोलते काडियक मुसल्स वार जो हर्ट मिल्के बनावता है इसके दिल सबसे अलग होता है इसके मुसल्स अलग होते हैं इसलिए अलग तरीके से बनाया है कि वो अपने अलग डंग से काम को इसको आगे पढ़ना स्टाट करते हुआ तक है नियुक्त इसको किया वहते हैं। साइज में बड़े होते हैं यह हम जनरल इसका इंफरमेशन पर ठीक है ओके दा मुवमेंट ऑफ दा बोड़ी और लिंस ब्रॉट बाइदा कॉंट्रेक्शन एंड रिलेक्शेशन ऑफ दा इस टाइप ऑफ मसल से ठीक है आपका हर्ट अपने अपने मुवमेंट करता है बड़ होता है तो कुछ शन को इसको एकुको यह उन्फ मोशन पर जाएक गाशकुल किने इसलाएं के बाहरा का है पी सबूद्ट करदों था निए यहां पर इन वोलंटी मसलों इन्वीं हमारा मुपी जिसे हमारे हर्ट βीडमारे कंट्रोल में धी और क्या अपका खाना कैसे डाई不知道 का आपने बस खाना खालिया होता है, आपको यह नियुकर पचेगा क्यासे, पच्टा है, स्टमक से कहां जाएगा, जाएगा, स्मॉल इंटेस्टेंट से लाज इंटेस्टेंट नहीं किया, इस टैप को मुमेंट को बोलते हैं, इन वोलंटरी मुमेंट, इनके लिए मसल्स अलग-अलग तो तीन टैप के होते हैं, स्टेटेंट मसल्स, स्मूद मसल्स और काडिक मसल्स, इसको याद करने का तरीका, तो जहां भी आपका वोलंटरी एक्शन होता है, जहां पर आपकी इच्छा से गाम होता, वहां पर पाये जाते हैं, स्टेट मसल्स, जहां पर आप कंत्रोल नहीं कर सकते किस चीज को, वहां पर पाये जाते है, स्मूध मसल्स और के वल घर्ट में अलग टाइप आपके जाए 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 जो ना इसे आप साइस लिनाप कंट्रोल कर सकते होगा आपके सांस अटोमेटर रिश्टी यहां पर भी आपका इन वोलंटरी एक्षिन होता है इसले आपको में स्टैटिंग में बता हैं वॉ वोलिंटरी मतलर जो आपके कंड्रोल में है, इन जो आपके कंड्रोल में इन यह था से लेयर टाइप एक ता कहसा है, ये ज़्यादा जयादा गजटा इसला एक डॉले सोल गहां एक के बिस्टेश्थ दिखेंगे, इसले हमार गारे तो सबसे पहले बढ़ते हैं इसको यह हमारा होता है स्ट्रेटर्ट मॉसल्स इसको अंग से डाइगराम बनाता हूं तक आपको सब्सक्राइब है इसमें ऐसी टाइप की स्क्रिप्स बने होगे इसमें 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 घ्राइप देखो तो लाकिन वाय डा इसमें ऐसी टाइप की बनी होते हैं इसलाइप की स्क्रिप्स बने होते हैं इसपाकिए सिप्राइब ए कि इस M जो क्रिप्स वा पाट्टिटिया टाइप जब जब पाक्राइब पयोन processus की मिसका बहुत जरुकें हुश्क नूपील्च जरह आन्डटाइब न्यूपिल्च कुंप이। सब्सक्रिप्स ग recipients इसको लिए इसको बौल कि सिंस अएटायर एंटायर मसल्स फाइबर शो अल्टरेनेटिव अलाइट ये राक उलाइट इडा इडार्फ इनलाइड ना इस लिए इसके लिए आटिप अश्युंट किया इसको इसको अलाइट इसके उपर जो आप कवरिंग देखते हूं यह इस मुसल की हो इस दियार अटेश्ट टुदा बोन्स एंड रेस्पोंसिबल फोर दा बॉडी मुवमेंट कर पाता है हमारा हाथ मुव का जो एंगल तो मुव करता है इसलिए इनको क्या करते हैं स्केल्टन मसल्स इसके तीन नाम हो गया इसका स्केल्टन मसल्स इसलिए और इनको और कुछ कह सकते हैं केल्टन मतलब यहां के ओपर रहते हैं को स्केल्टन कहते हैं यह कुद फंक्शन कर सकते हैं इसको वॉलंट्री कहते हैं इसमें ओपर करने हैं तो यह उपन अंडर होती है और यह क्लोज इसको देख टेप्रिंग तो दिया नोन टेप्रिंग तो इसमें क्लोज ओपन होती है सिलेंडरिकल होती है और क्यासी होती है अन ब्रांश बल्ला एसा है अल्ग से ब्रांश निकलते है क्या स्वी कोई अन निकलते है इसमें जो भी सेल होती है उसमें एक नहीं दो ती नुकलेस होते है इसमें इसमें अपने आपको डिवाइड करती रहती है बच्चा दिविजिन जादा होगा इसमें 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 और इसमें अपने आच्टफ़य होती है इसको बेहों करते हैं जों करते हैं क्लाजमा मेंब्रेन तो मसल सेलिट में जो प्लाजमा मेंब्रेन हो इसको क्वा क्या है चालकोलेमा यह उथनियॉटेजजीत रिक नाल झाल ंगन धिड़ने मेंगे में तुरुके तो इसके नाम याद रखने में गल्ती मत परिता ना यह झि'. यह नॉबली तैकी हँए इसके साइटोप्लाजम को क्या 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 कैते हैं? सांख्याफॉज मत क्या Посла तो जिन भी बोडिपाट को खुद मुवमेंट कर सकते हैं यह वोलेंटरी मसल होता है वोलेंटरी मसल मदलब जहां पर खुद मुवमेंट है भीकेशनों बार मदले जहां दुट थे फालनी हमारे जव politics का जल खुद जाएंटरी मदलब बॉडफेशने हैं जा उररएंटरी मदलने बीसेप्स तरीपड्यंटरी मुड्यगर बारे जो डीपोरी कप्र भाडिआएंगल में दा खुदकेशने के ऑदि कि जोजया तयरी तो हमारे बोडी को प्रोस्ट्रक्शर मिलता है, प्रपोर्ट मिलता है, ठीक है, और यह देगो, अंडर गो, कॉंट्रेक्शन, आप इसको देगो, आप दबा सकते हो, यह थोड़ी अंदर दब जाती है, यह ना, तो यह रिलेक्सेशन, कॉंट्रेक्शन भी करता है, तो कई सारे काम करता है, तो मसल्स जब काम करती है, तो क्या ठंग भी जाती है, जब ठंग जाती है, आपको पैरो में दर्द होता है, आपको हातों में दर्द होता है, क्यों को दर्द होता है, आपकी मसल्स ठंग जाती है, यह काम करती है, यह कॉंट्रेक्शन होती है, तो मसल मिचल में कर दो है ह। बोलेंटरी मसल्स का होता है केल्टर मसल्स का होता है और इसमें कोई डाउट हूथ देख नंद प्लरका है एने डाउट की लिए इस अजी को डाउट यहां तर किसी को प्लीज रप्ला इंदे चैट बोक्स इस अल क्लियर सब्सक्राइब करें अगला है स्मूथ मसल्स तो स्मूथ मसल्स जहाब पर हमारा काएब इन वोलन्टरी मोशन होता है जापर आवन यहां साथ से काम नहीं करते है इसमें स्ट्रिप्स इसमें कुई अलग्षे पाठ्या नहीं होती इसमें कोई अलग्स प्टिश्य आने होती बोन अहीं आएगा तब आपको पढ़ाएं तुछ थे कि पर्चा चल तो स्मूथ म है आपकड़ इस यह इस नुटियस होता है अंदर अधूपलास्म होता है ऊपर फाइब टाइब का श्रक्टर होता है उपर ऑपर मतलब क्लोज रोता है और एक के साथ ऐसे नेट होगा तूरा इसके साथ में कि अभी तरो मझभूती मिलती है हमारी बोडी ओ अदर्स्टूर्ट एक लिए के साथ जुसी रपस में सेच चिंप जाती तो इसकी बॉंडिंग मजबूत हो यहां कि इस नूटलेस होता है ताइटो प्लासम होता है अब इसको ठोटिकों यह को जो तो बंदल यह शीट को दूसरा शीट को तीसा शीट आप लोगों देखाए डिया बहुत गोजेंडेंड उसकी होती है जो टुगेदर ओल्डालूस कनेक्टिंग टिशू प पांदरे कांद करता है वह भी MGT skin इसको प्रेंज असंब मेंबरें होती है इसके अंदर फ्लाज्म होता है इसको साहरकोप्ल पर उपर को पर दे इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं मायो फिब्रोल फिब्रिल मायो फिब्रिल यह बहुत डिटेल में तो आपको चैकिने जिता दिया नहीं उससा इसमें पहलेगा इसके अब यह कहां पर पाई जाती है इसमें बहुते हैं तो यह बहुत जाता है तो जिसमें भी आपको पाई टाइब का स्ट्रक्टर दिखता है जिसमें अंदर होलो स्ट्टर होता है जिसमें बहुत जाता है तो जहां भी आपको ओलो टाइब का स्ट्रक्टर होता है और हर्ट को छोड़के बाकी जहां भी हमारे तूब जाता है काम करती है अपने हर्ट पार जाता है चमक, इंटेस्टाइन, युरेटर, ब्रॉंचाई, आइरीस ऑफ दा आय, तो इसका, देखो हमारा बोडी का जो भी पाट है जहां पर हमारा मुमेंट कंट्रोल नहीं होता, आप वो यहां पर नाम दिए, आपको तींचार नाम याद रखने, इसका है, तो सर्मसलब मैंजिमम में समूद मसल्स होते हैं, जो हमारे कंट्रोल में नहीं होता है, आप दो प्रोड़क्ट्ट्विच आपर अनिमाल, और टिशू यु आप अनिमीमर की निकालते हो, जो आप अनिमर की निकालते हो दूप अनिसको मार की निकालते हो जुआ इम जो कुटिए, तो हिल invites घून तो पर देखना उसमें लिक्वर पाया जाता है, वो सब्रीम जो मने लिकल पडा चीग है, हर्ची डैड नहीं होता है, पर बाद में जो बोडी से अलग हो जाता है, तो पर डैड हो जाता है, ठीक बला कफर्ष, everything is not dead. तो smooth issue does not work according to our belief, यह हमारी विल चे काम नहीं करते हैं, तो they are known as involuntary muscles, इसको कहते हैं, तो movement of food in the pipe, आप तो देखो उसके खाना मूमें डाल चाहिए, आप चबाते हो, चबाने के बाद, आप उसको गले पर गटकाते हो, उसको अंदर वो food pipe में कह जाता है, आपकी अनुमती से से आपकी food pipe होती है, इसके अंदर जवाब पर खाने आता है, ऐसे बंदल बनते है, आप ऐसे खातो, जोटा-जोटा-पी, आप इसमें, यह क्या होता है, यह pipe contract करती है, और relax करती है, यह pipe बाहर खुलती है, फिर अंदर खुलती है, तो ऊपर अंदर-बाहर, अंदर-बाहर होत हमारे stomach में पहुंच जाता है, धीर जरी scandal जेता है, तो यह motion आप control नहीं करते हो, यह अपने आप चलता है, तो फूड पाइप में, जो movement of the food होता है, इसका function होता है, और opening and closing of tubes are involuntary, आप देखो हमारा stomach रहता है, यह समझा आपका stomach है, इसमें यहाँ पर आपकी food pipe connect होती है, यह यहाँ पर normally closed होती है, normally कैसे तो flap होता है, flap देखा है, आप कभी देखो, गर में kitchen होता है, exhaust fan, exhaust fan normally कैसा होता है, तो आपका फैंक जलता है, तो flap उपर open होयाता है, आप जैसे switch बंद करते हो flap, बंद होयाता है, तो इसमें भी, यह normally ऐसा flap का kind of structure होता है, तो जब उपका food आ पर पशकता है, जब बंद होयाता है, और यहाँ से ही जाता है, आपके small intestine के लिए, तो यह भी normally closed होता है, यह कप ता close रहता है, जब तब आपका food आपका digest में होता है, हमारे stomach में partial digestion होता है, full digestion हमारे stomach में लिए अचा, हमारे stomach में जोमारा food होता है, वो तगरिवन 3-4 गंदे तो जो यहाँ पर फूड़ा तूपता है, हमारा carbohydrate glucose में तूपते है, हमारा थोड़ा इसमें प्रोटीन्स तूपते है, जो फैक होता है, हमारे stomach में कभी नी बिरिक होता है, तो यहाँ पर हमारे food होता है, वो 3-6 खवर रहता है, उसके बाद क्या होता है, यह pipe open होती है, तो ह वकषित कोह्यों व्युदर भीए स्क्राइब को सभेन के लग्राइब भी कोई कंटोल इस मूःटां सफ़ोंध टिक लिए अचाइब दी स्मूटमसल कॉंटर्ट्रेक्ट्क लो param और यह अपने आपी घुलती हो, श्रोली बंद रहती है, इसे कहते हैं रात को, हम जो खाना खाते हैं, ठीक है, हमारी पैप खुल जाथी है, यहां ते फूर नीचे आखा है, तो नुमली करते हैं, एक सी देडे एक से दो गहंटा पहले खाना खाले नाचीज़, क्यों खाले इस पाइप को बंधूने में टाइम लगता है। जल्बी सुआ जाते हो, आपको कई बार रात मेर आपको लगता है अपको लगता है अंदर से वाप शुर बाहरा आया है। कि आक समझेफ ज्यादा खाली आपने एक्सिस खालिए अमारी सूमग के कैस्सिक एक्सिस का इसके होता इसमे फोड पाई नो इना इसमे फोड़ा रहेटा अब यह open होता अब यह तो पैक हो गया यह क्यों गह्या अब रात को क्या होता है कि आमutz बहुत नहीं खाना हुआ आसको vomiting होने का भी काना, ये खानां को कितना खानेजाए हैं, हाफ दस खामक, जोंक नियुके हम्मारा वन फोर्स हमक खाना चाहता ह manifestation, और वारटर हाफ हाफ, और वन फोर्स खाली होना चाह », वन फोर्स एंटी, रजुवर्स में फूद, 1.5 में बाटर और 1.4 में अपधे टब से कुछ लोग अगरते हिर ने कला है गले दटखाते हैं पाटी गए दोस्की शादी थी मेरा दोस्की आपाटी दिया पृण मीला, दबागे खाएंगे तो आद गले दखाते हैं और गले दखाते हैं कि विए कर्फ autoceII अब बिच्चे केप्सी होती है हमारी जो मेरी केशीive mentor होता है खीक? जह नहीं क्या है कि एक किलो दो किलो अपने वो अनर पिर एक ओने अंडर सुमील महातना न बस हँआ जबुझेपस ना एक ड़क कर और सिंग्र मंपने के एक कुछ और समील पेल तो नॉर्मली इस स्मूथ मसल कॉंट्रेक्ट स्लोली बट रिमेर कॉंट्रेक्टेट फोर लॉंग पिरिड ओक टाइब यहां पढ़िया प्रेस्टिक मुमेंट होता है बला परने मलत कॉंट्रेक्ट और रिदमेक चलता है इसा पूर आपका धीर जिर मीचे आप यहार जेगा टीक है जो गुड्या प्रग्रीड कुछी हो अथिन अच्छुट यहां पर कोई लॉड पीजिए अच्छी यवट बहुत जादा ति मुवारा आख ते रों खाते रों खाते रों तुम मोटू पुतु देखतु बच्पान से मोटु पुतू चर्पण से मोटू-पुतू तो मैं उसको देखता हुआ तो मोतु का कल में एक सोट रिखा एक जे के गया रेस्टोरन ने और इन वो जा जर्मन या फ्रांस के ट्रिप पर एक जडिक लिखा था है इंडियन घाना 50 एरो उनलिमिटेड फाली बटू बैठी तुम को था मोतु कितना खाता है वो खाता जा ख तुम लोग में देखा वागैं लेटिस्ट के अप्लोड हुआ है शारूगल अगे देखा है भी तो इस सरे हमारे जो भी है डाट जा बोलो अले चाख क्या हुआ तो आपनी देखा कि मोतु कॉत। वला एकिसोड है तो यह थर्ड वाला देखो भी यह थर्ड यह आपके तर तो जैसे ब इसमें सत्रिप्स थी तो किया है। काईडेक मसल्स में स्ट्रिप्स होती हैं, इसमें स्टिंगल नुक्लियस होता है, इसमें स्ट्रिप्स थी, इसमें कई नुक्लियस थे, यहां पर स्ट्रिप्स थे हैं, बट स्टिंगल नुक्लियस होता है, इनमें ब्रांचेज नहीं होती दोनों में, इसमें ब्रांचेज होत जो दिखो अपस में कोटी है, तो दोनों का मिला जुला यृ रूउब जो होता है, वो काइडेक मसल्स होती है. अब इसको काइडेल हो बटते हैं. तो काइडिग मुशल्षोओ जो करे कारे सिख वोथ, sniff भॉक्त हैम इज तोरी ब्रांचिशब करो सिर्ट चुन फिर भॉज भॉजोठी कुस्री credible होता है फाइबर वो एग्दम लंबा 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 रहता है। उकलेस का पर होता है। सेंटर में लोकेटर होता है। तो दो मसल्स के बीच में, इसके बीच में जो भी स्पेस होगा, यह भारा जाता है किनेक्टिंग टिशू को पढ़ेंगे तो आपको डेटेल में आएगा क इसके इतका के कनेक्टिंग टिशू होता है। इसे कारेट आपके कनेक्टि टिशू होता है। तो इसके बीच बीच बाया व्रंड गया। इसप्रिप्स होता है। नीं सब्स Each Again, डॉम कि यह भालत होता है। कैसे काम करता है और इसको अपके ego reality होता यह आपका की पीट में थे तब हम काम काम करता है तब जोड़ करना था प्रूच्छैंप सब करना थी तो इसको यह प्लाजमा मेंबरेन बताजी आपको मेंने ठीक है? ओके गोड. आपके खाने का जो फूड पाइप होता है, वो तीन घंटे बाद बंद होती है. लेकिन आपके जो हर्ट की मुसल्स पाइप होती है. आपका जो धड़कन होता है. सब्सक्राइप होती है,ब्सक्ति हां अबद बाद और से उन्स पाइप होती है heee. सब्सक्ति क्यों होता है. आफ़ती हम धेप बंद होती हैं आपके छुट इया है. इसको हाट आटक बोलते हैं, 10th क्लास में आपको हाट आटक पढ़ाए जाएगा, कि हाटा आटक क्यों होता है, तो the contraction and relaxation of the heart muscles help to pump blood, यह क्या काम करता है, ब्लड को pumping करता है, ब्लड की pumping की जोर्च के होती है, तो ब्लड आपके connecting tissue होता है, उसको बोडी के हारे पार्ट पर पहु देता है, तो इसको pump करना पड़ता है, तो pumping का कमपन करता है, यह हट मसल करता है, ठीक है, अब देको तीनों में बड़े अच्छे-च्छे differences दिये गए हैं, अगर आपको कभी यह तीनों के एक बाम, easy one में समझना है, तो easy one में आपने कैसा मसल सकते हैं, यह आपकी smooth muscle, यह second आपका, यापका skeleton muscle, first वाला जो था यापकी cardic muscle, ठीक है, अब इसमें strips होती हैं, दोनों में, first or third में, इसमें strips नहीं होती, इसकी shape कैसी तो spindle जाती, ऐसे वाली, spindle, इसकी shape कैसी तो cylindrical, यह भी कैसा आता है, cylindrical होती है, इसमें कोई branch नहीं होता है, इसमें ब्रांच नहीं होत इसमें नुकलियर नीचे रहता है, इसमें नुकलियर रहता है, इसमें नुकलियर रहता है, इसमें नुकलियर सेंटरी होता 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 है, आपका हर्ट फास्ट मुवमेंट होता है तो यहां पर आपका मुसल टिशू ओवर होता है तो आज का नेटवर का काफी दिखेट चाथा बच्चों को समस्पारों में तो आपको पहले बेच चुगा हूं तो आपका होमवक है तो पीटीक टिशू और मतल टिशू के बारे आपको तो जिन लोग ने आज काम नहीं समय्क किया तो प्लीज आप होमवक कर सकते हो कि यह एने डाउट तील है एए एने डाउट इलिए है तो कल हम दो टाइप के हमारे दो टीशु बढ़ गया कॉंसे हैं कनेक्टिव टीशु कनेक्टिव टीशु मदे को कई टाइप के आंगे अपने